अलो दोस्तों यह मारे पास question given है if f of x is equal to minus x square plus x plus m g of x is equal to x plus 3 and f of g of f of 2 is equal to minus 1 then m is equal to 8 m की video में find out करनी है तो चली देखते हैं हम देखे हैं मारे पास given है f of x is equal to minus x square plus x plus m हम देखे हैं इस expression में हम x की जगहां पर 2 put कर देते हैं तिहांसा मारे पास आजाएगा f of 2 is equal to minus 2 का square plus 2 plus m तिहांसा मारे पास आजाएगा f of 2 is equal to m minus 2 अब यहां पर देखे हैं मारे पास given g of x is equal to x plus 3 g of x is equal to x plus 3 हम देखें इस expression में हम x की जगहां पर f of 2 put कर देते हैं ति मारे पास हुजाएगा g of f of 2 is equal to f of 2 plus 3. f of 2 मारे पास आगए m minus 2, यहांवे put कर देंगे, ति मारे पास हुजाएगा g of f of 2 is equal to m plus 1. ति हैसे मारे पास आगए g of f of 2 is equal to m plus 1. अब यहांसे देखें, अगर हम लीखें, f of g of f of 2 यह मारे पास हो जाएगा f of m plus 1 अब मैं आप देखिए मारे पास गिवन है f of x is equal to minus x square plus x plus m यहाँ देखिए इसे प्रशन में हम x की जगाँ पे m plus 1 पुट कर देते हैं तो यहाँ मारे पास आजाएगा f of m plus 1 is equal to minus m plus 1 का होली square plus m plus 1 plus m यहाँ देखिए a plus b की उली square को फानल अप्लाइ करेंगे और minus का अंतर multiply करेंगे तो जाएगा minus m square minus 2 यह minus 1 plus m plus 1 plus m यहाँ देखिए 1 से 1 cancel हो जाएगा और minus 2 m से m और m cancel हो जाएगा तो यहाँ समारे पास आजाएगा f of m plus 1 is equal to minus m square यहाँ देखिए f of m plus 1 की जाएगा प्लस में पूट कर देंगे minus m square और इसकी value मारे पास given है minus 1 कि हो जाएगा minus 1 minus minus cancel हो जाएगा तेहाँ समारे पास आजाएगा m square is equal to 1 तेहाँ समारे पास m की value आजाएगी plus minus 1 यह मारा answer दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे थैंक्स पर वाचिंग दी वीडियो वीडियो